मधुर और चट्पता संगी सिर्फ रेडियो उडान पर फिल्मिंग गपसफ सिर्फ रेडियो उडान पर खेल और समाचारों की बातें रेडियो उडान पर दोस्तों समसमाईग विशों पर चर्चा और परिचर्चा और डिबेट के हमारे प्रोग्रेम्स इन थाक्ष्री से लेकर और ना जाने क्या-क्या अरे सिर्फ रेडियो उडान पर दोस्तों और कहां जी हां आपका ये नया रेडियो स्टेशन रेडियो उडान लेकर आया है आपके लिए कम्प्लीट प्रोग्राम बोनेंजा हमारी वेब साइट का पता है www.radiouran.com तो सुनते रहिएगा रेडियो उडान नमस्कार शोताओं रेडियो उडान पर मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का शुक्रवार कर दिन शाम के साथ बच चुके हैं और मैं लेकर आचुकी हूँ आपके लिए ज्यान मनोरंजन से भरपूर प्रेड़न दायक कहानिया मैं आपके लिए लाए हूँ आपके मन पसंद शो कथा लोप में साथ ही हमारी शो में काविधार अस्तंब भी शामिल होगा जिसमें होंगी हरिवंश्राय बच्चन की कुछ कविताएं कहानियों में सबसे पहले आप कहानि सुनेंगे कांच की बर्नी और दो कप्चाए इसके बाद आप सुनेंगे धर्मसार इसके बाद हम आपको सुनाएंगे शिप पुरान की कुछ कहानियां साथ ही साथ हिंदी साहित्ति की प्रसिद लेखी का महादेवी वर्मा की कहानी सुनेंगे आप गिल्लू और हम आपको बता ही चुके हैं कि कावेधारा स्तंब में हम कविताएं सुनेंगे हरिवन श्राय बच्चन की तो कहीं मत जाईएगा बने रहिए आप मेरे साथ पूरे एक घंटे तक शोलताओं सबसे पहले हम आपको कहानी सुनाते हैं काच की बर्नी और दोकप जाए दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर कक्षा में आए और उन्होंने चात्रों से कहा कि वे आज वो जीवन का एक महतोपूर पाट पढ़ाने वाले हैं उन्होंने अपने साथ लाई एक बहुत बड़ी काच की बर्नी को टेबल पर रखा और उन्होंने टेबल टेनिस की गेंदे उसमें डालनी शुरू कर दी वो तब तक उसमें डालते रहे जब तक वो पूरी नहीं भर गई फिर उन्होंने चात्रों से पूछा क्या बनी भर गई तो चात्रों ने जवाब दिया हाँ फिर प्रोफेसर सहाब ने उसमें छोटे-छोटे कंकर डालने शुरू कर दिये और बनी को हिलाया तो जहां जगा खाली थी वहां कंकर समा गई फिर प्रोफेसर ने चात्रों से पूछा, क्या अब बरनी भर गई? चात्रों ने फिर जवाब दिया, हाँ. फिर प्रोफेसर साहब ने उसमें एक रेट की थैली को होले होले उसमें रेट डालनी शुरू कर दी, जहाँ जहाँ संभव था, रेट वहाँ जाकर समा गई. फिर चात्र अपनी नादानी पर हसने लगे, फिर प्रोफेसर साहब ने पूछा, क्यों अब तो ये बरनी पूरी भर गई ना? फिर चात्रों ने सभी ने एक स्वर में कहा, हाँ, अब तो ये पूरी भर गई है. प्रोफेसर साहब ने फिर टेबल के नीचे से चाय के दो कप नि और उसमे की चाय बरनी में डाली और फिर चाय भी रेत के बीच में थोड़ी सी जगा में सोक ली गई प्रोफिसर सहाब ने गंभी रावाज में समझाना शुरू किया इस काच की बरनी को तुम लोग अपना जीवन समझो टेबल टैनिस की गेंदे सबसे महतुपूर्ण भाग अर्था भगवान, परिवार, बच्चे, मित्र, स्वास्थे और शौक हैं छोटे कंकण अर्था तुम्हारी नौकरी, गाड़ी और बड़ा मकान हैं और रेत का मतलब और भी छोटी-छोटी सी बातें मन मुटाब जगड़े आदी हैं और अगर तुमने काच की बरनी में र जरूर आ सकती थी, ठीक यही बात जीवन पर भी लागू होती है, यदि तुम छोटी-छोटी बातों के पीछे पड़े रहोगे, अगर अपनी उर्जा उसमें नश्ट करोगे, तो तुम्हारे पास मुख्य बातों के लिए समय ही नहीं रहेगा, मन के सुख के लिए क्या ज जेंदों की पहले फिक्र करो, क्योंकि वही महतोपूर है, पहले ये तै करो कि सबसे जादा क्या जरूरी है, बाकी सब तो रेत है, प्रोफेसर सहाब को छात्र बड़े ध्यान से सुन रहे थे, अचानक एक ने पूछा, सर लेकन आपने ये नहीं बताया, कि चाय के दो कप क क्या है, प्रोफेसर सहाब मुस्कुराए और बोले, मैं सोची रहा था कि अभी तक ये सवाल किसी ने क्यों नहीं किया, इसका मतलब ये है कि जीवन हमें कितना ही परिपून और संतुष्ट क्यों न लगे, लेकिन अपने खास मित्रों के साथ दो कप चाय पीने की जगा हमे दिखा भी होगा, चलिए, आगे बढ़ने से पहले हम एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर वापस आते हैं और सुनाएंगे और कहानिया, कहीं मत जाईएगा, बने रहिए मेरे साथ, मैं हूँ आपके साथ आरजी गीता सुमन, और शो सुन रहे हैं आप कथा लोग मैं आपके लोग संसार है कि नदिया दुख सुख दो कि नारे है ना जान कहां जाएं हम बहते धारे हैं संसार है कि नदिया दुख सुख दो कि नारे है ना जान कहां जाएं हम बहते धारे हैं संसार है एक नदिया जान कहां चलते हुए जीवन की रफ्तार में एक ले है चलते हुए जीवन की रफ्तार में एक ले है एक राग में एक सुर में संसार की हर शय है संसार की हर शय है एक ताल पे गर्दिश में ये चांद सितारे हैं ना जान कहां जाएं हम बहते धारे हैं हम बहते धारे हैं हम बहते धारे हैं कर्णेट वे टाल साथ कर्णेट संसार तो कर्णेट कर्णेट संसार है एक नरिया दुख सुख दुख इनारे हैं ना जान कहां जाए हम बहते धारे हैं संसार है एक नरिया आ जान के दुख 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 धर्टी में अंबर की आँखों से बरसती है इत रोज यही भूने फिर मादर बंती है इस बनने बिगड़ने के दस्तूर में साले दे ना जान कमा जाए हम बहते धारे है संसार है एक नदिया कोई भी किसी के ले अपना न पराया है कोई भी किसी के ले अपना न पराया है रिष्टों के उजाने में हर आदमी साया है खुद्रत के भी किसी को तो ये खेलनी आरे है ना जान तो आजाए हम बहते धारे है संसार है इतना दिया है कौन वो दुनिया में ना पाप किया जिसने है कौन वो दुनिया में ना पाप किया जिसने बिन उल्जे काटों से है फूल चुने किसने है फूल चुने किसने बेजाज नहीं को ये यहां पापी सारे है ना जान कहा जाए हम बहते धारे है संसार है एक नगिया दुख सुख दुख नारे है ना जान कहा जाए हम हम बहते धारे है हम बहते धारे है हम बहते धारे है वेल्कम बेक शोताओं, रेडियो डान पर आपका फिर से स्वागत है, आप शो सुन रहे हैं कतालोग, और अब हम आपको सुनाते हैं, एक ऐसी कहानी जो हमें धर्म की सार्थक्ता बताती है, धर्म की महत्ता बताती है, और सभी मानव को एक बनाने का उपदेश देती है, जी ह धर्म का सार तो मैं आपको बताती हूँ कि स्वामी विवेकानन जी धर्म के बारे में हमें क्या संदेश देते हैं आएशुताओं अब हम आपको सुनाते हैं कहानी धर्म का सार ये उन दिनों की बात है जब स्वामी विवेकानन जी अमेरिका में थे वहां कई महतुपून जगा ओपर उन्होंने अपने व्याख्यान दिये उनके व्याख्यानों का वहां जबरदस्त असर हुआ लोग स्वामी जी को सुनने और धर्म के विशे में अधिक से अधिक जानने को उत्सुख हो उठे उनके विचारों से प्रभावित होकर एक दिन एक अमेरिकी प्रोफेसर उनके पास आया उन्होंने स्वामी जी को प्रणाम करके कहा स्वामी जी मुझे अपने हिंदू धर्म में दिक्षित कीजिए इस पर स्वामी जी बोले मैं यहाँ पर धर्म प्रचार के लिए आया हूँ ना कि धर्म परिवर्तन के लिए मैं अमेरिकी प्रचारकों को ये संदेश देना चाहता हूं कि वे धर्म परिवर्तन के अभियान को बंद करके प्रतिक धर्म के लोगों को भेतर इंसान बनाने का प्रियास करें यही धर्म की सार्थक्ता है और यही सभी धर्मों का मपसद भी है हिंदू संस्कृती विश्व बंदुत्व का संदेश देती है मानवता को सबसे बड़ा धर्म मानती है वे प्रोफेसर उनकी बातों से अभी बूर्थ हो गए उन्होंने कहा स्वामी जी कित्या इस बारे में और विस्तार से बताईए प्रोफेसर की ये बात सुनकर स्वामी जी ने कहा महाशय इस प्रित्वी पर सबसे पहले मानव का आगमन हुआ था उस समय कोई धर्म जाती या भाशा नहीं थी मानव ने ही अपनी सुविधा अनुसार अपनी अपनी भाशा जाती और धर्म का विकास किया और अपने मुख्यों देशों से भटक गया यही कारण है कि समाज में तरह तरह की विसंगतियां आ गई है लोग आपस में विभाजित नजर आते हैं इसलिए मैं तुम से ये कहना चाता हूँ कि तुम अपना धर्म पालन करते हुए अच्छे इसाई बनो हर धर्म का सार मानवता की गुणों को विक्सित करने में है इसलिए तुम भारत के रिशी मुनियों के शास्वत संदेशों का लाब उठाओ और उन्हें अपने जीवन में उतारो वे प्रोफेसर मंत्र मुख्थो कर ये सब सुन रहे थे स्वामी जी की प्रती उनकी आस्था और भी जादा बढ़ गई जी हाँ शोताओ तो ये है कहानी धर्म का सार जो हमें समझाया स्वामी विवेकानन जी ने तो चलिए शोताओ अब हम आगे बढ़ते हैं और सुनते हैं हिंदी साहित्ति की प्रसिद्दि लेकी का महादेवी वर्मा की कहानी गिल्लू तो हम और आप मिलकर सुनते हैं ये कहानी गिल्लू अचानक एक दिन सबेरे कमरे से बरामदे में आकर मैंने देखा दो कौवे एक गमले के चारों और चोचों से छुआ छुआ उवल जैसा खेल खेल रहे हैं निकट जाकर दिखा गिल्हरी का एक छोटा सा बच्चा है जो संभवत हर गोसले से गिर पड़ा है और अब कौवे चिसमे सुलब आहार खोज रहे हैं वह निश्चेश्ट सा गमले से चिप्टा पड़ा था सब ने कहा कौवे की चोच का गहाव लगने की बाद यह बच नहीं सकता अता इसे ऐसे ही रहने दिया जाए परंतु मन नहीं माना उसे हौले से उठा कर अपने कमरे में लाई फिर रूई से रक्त पोंच कर गहावों पर पेनिसिलिन का मरहम लगाया रूई की पतली बत्ती दूद में भिगो कर जैसे तैसे उसके ननहे से मूँ में लगाई पर मूँ खुल न सका और दूद की बूंदे दूनों ओर लुड़क गई कई घंटे के उपचार के उपरांत उसके मूँ में एक बूंद पानी टपकाया जा सका तीन-चार मास में उसके स्निक्द रोई, जब्बेदार पूंच और चंचल चमकीली आँखी सब को विस्मित करने लगे हम उसे गिल्लू कहकर बुलाने लगे मैंने फूल रखने की एक हलकी डल्या में रूई बिचा कर उसे तार से खिड़की पर लठका दिया वही दो वर्ष गिल्लू का घर रहा, वह स्वयम हिला कर अपने घर में जूलता और अपनी काच के मनकों सी आखों से कमडे के भीतर और खिड़की के बाहर ना जानी क्या देखता समझता रहता था, परन्तु उसकी समझदारी और कार्यकलाब पर सबको आश्चर्य होता था जब मैं लिखने बैठती, तब अपनी ओर मेरा ध्यान आकरशित करने की उसे इतनी तीवर इक्छा होती थी, कि उसने एक अच्छा उपाय खोश निकाला वह मेरे पैर तक आकर सर से परदे पर चड़ जाता और फिर उसी तेजी से उतरता उसका यह दोडने का क्रम तब तक चलता, जब तक मैं उसे पकड़ने के लिए ना उठती कभी मैं गिल्लू को पकड़ कर एक लंबे लिफाफे में इस प्रकार रख देती कि उसके अगले दो पंजों और सिर के अतरित, सारा लगुगात लिफाफे के भीतर बंद रहता इस अद्बुत स्थिति में कभी-कभी घंटों मेज पर दिवार के सहारे खड़ा रहकर, वह अपनी चमकीली आँखों से मेरा कार्यकलाब देखा करता भूख लगने पर चिक-चिक करके मानो वह मुझे सूचना देता और काजू या बिस्कित मिल जाने पर उसे स्थिति में लिफाफे से बाहर वाले पंजों से पकड़ कर उसे कुतरता रहता नीम चमेली की गंध मेरे कमरे में हौले-हौले आने लगी बाहर के गिलहरियां खिड़के की जाली के पास आकर चिक-चिक करके ना जाने क्या कहने लगी गिल्लो को जाली के पास बैटकर अपने पंज से बाहर जांकते देखकर मुझे लगा कि इसे मुक्त करना आवश्यक है मैंने कीले निकाल कर जाली का एक कोना खोल दिया और इस मार्ग से गिल्लों ने बाहर जाने पर सच मुझी मुक्ते की सांस ली इतने चोटे से जीव को घर में पले कुटे, बिल्लियों से बचाना भी एक समस्या ही थिया आवश्यक कागस पत्रों के कारण मेरे बाहर जाने पर कमरा बंध ही रहता है कॉलिज से लोटने पर जैसे ही कमरा खोला गया और मैंने भीतर पैर रखा वैसे ही गिल्लो अपने जाली के द्वार से भीतर आकर मेरे पैर से सिर और सिर से पैर तक दोड़ने लगा तब से यह में तवा क्रम हो गया मेरे कमरे से बाहर जाने पर गिल्लू भी खिड़की की खुली जाली की रह बाहर चला जाता और देन भर गिलहर्मियों के जुंड का नेता बना हर डाल पर उचलता कुदता रहता और ठीक चार बजे वा खिड़की से भीतर आकर अपने जूले में जूलने लगता मुझे चौकाने की इच्छा उसमें न जाने कब और कैसे उत्पन हो गई थी कभी फूल दान के फूलों में छिप जाता, कभी पर्दे की चुन्नत में और कभी सोन जूही की पत्तियों में मेरे पास बहुत से पशुपक्षी है और उनका मुझसे लगाव भी कम नहीं है परन्तु उम्मे से किसी को मेरे साथ मेरी थाली में खाना खाने की हिम्मत हुई है ऐसा मुझे स्मरण नहीं आता, गिल्लू इनमें अपवार था मैं जैसे ही खाने के कमरे में पहुँचती, वह खिड़की से निकल कर, आंगन की दिवार, बरामदा पार करके मेज पर पहुँच जाता और मेरी थाली में बैट जाना चाहता बड़ी कठिनाई से मैंने उसे थाली के पास बैटना सिखाया जहां बैट कर वो मेरी थाली में से एक एक चावल उठा कर बड़ी सफाई से खाता रहता काजू उसका प्रिया खाद्य था और कई दिन काजू ना मिलने पर वो अन्य खाने की चीज़ें या तो लीना बंद कर देता था या जूले से नीचे फेंग देता था उस बीच मुझे मोटर दुरघटना में आहत होकर कुछ दिन अस्पताल में रहना पड़ा उन दिनों जब मेरे कमरे का दर्वाजा खोला जाता गिल्लू अपने जूले से उतर कर दोड़ता और फिर किसी दूसरे को देखकर उसी देजी से अपने घोंसले में जा बैठता सब उसे काजू दे जाते परन्तु अस्पताल से लोट कर जब मैंने उसके जूले की सफाई की तो उसमें काजू भरे मिले जिससे ग्यात होता था कि वह इन दिनों अपना प्रिया खादित कितना कम खाता रहा मेरी अस्वस्थता में वह तकिये पर सिर्हाने बैठ कर अपने नंधे नंधे पंजों से मेरे सिर और बालों को इतने हौले हौले सहलाता रहता कि उसका हटना एक परिचारिका के हटने के समान लगता गर्मियों में जब मैं दोपहर में काम करती रहती तो गिल्लू न बाहर जाता न अपने जूले में बैठता उसने मेरे निकट रहने के साथ गर्मी से बचने का एक सर्वता नया उपाय खोश निकाला था वह मेरे पास रखी सुराही पर लेट चाता और इस प्रकार समीप भी रहता और ठंडक में भी रहता गिल्हरियों के जीवन की अवधी दो वर्ष से अधिक नहीं होती अतह गिल्लू की जीवन यात्रा का अंत आही गया दिन भर उसने न कुछ खाया न बाहर गया रात में अंत की यात्ना में भी वो अपने जूले से उतर कर मेरे बिस्तर पर आया और ठंडे पंजों से मेरी वही उंगली पकड़ कर हाथ से चिपक गया जिसे उसने अपने बच्पन की मरना संस्तिते में पकड़ा था पंजे इतने ठंडे हो रहे थे कि मैंने जाकर हीटर जलाया और उसे उश्रता देने का प्रयत्न किया परन्तु प्रभाद की प्रधम पिरन के सपर्ष के साथ ही किसी और जीवन में जागने के लिए वह सो गया बजया अंतुरता भाल माड़ सो कतान Зवा प्रखव का अजीवन चल अकेला चल अकेला चल अकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल अकेला चल अकेला चल अकेला तेरा मेला पीछे जूटा राही चल अकेला चली भाल हजारों मील लंबे रास्ते तुझ को बुलाते यहां दुख्डे सहने के वास्ते तुझ को बुलाते है कौन सबाव इनसान यहां पर जिसने दुख ना जेला तेरा मेला पीछे जूता राही चल रखेला चल रखेला चल रखेला चल रखेला तेरा मेला पीछे जूता राही चल यहां पीछे जडिश्वा से पाम मेला चल प्रखेला चल रखेला चल रखेला ता क्वाय। झाल झाल तेरा कोई साथ ना दे तो तु खुद से पीत जोड़ ले विछोना घर्टी को करके अरे आकाश ओढ़ ले यहाँ पूरा खेल अभी जीवन का तुने कहां है खेला जल अकेला जल अकेला जल अकेला तेरा मिला पीछे जूता राजी चल अकेला तेरा मिला पीछे जूता राजी चल अकेला वेल्कम देक्षा ओता हूं रेडि उडान पर आपका फिर से स्वागत है आप शोव सुन रहे हैं कता लोग तो श्रोताओं अब हम सुनते हैं श्योप पुरान की कुछ कताएं पहले की बात है कि रातों के नगर में एक ब्रामर रहता था जो ज्यान से अत्यंत दुरबल दरिद्र, रस बेचने वाला तथा वैदिक धर्म से बिमुक था वैस्नान संध्या आदी कर्मों से भरस्ट हो गया था और वैश्य व्रती में ततपर रहता था उसका नाम देवराज था वै अपने उपर विश्वास करने वाले लोगों को ठगा करता था उसने ब्रामणों, छत्रियों, वैश्यों, शुद्रों तथा दूसरों को भी अनिक बहानों से बना कर उनका धन हड़ाप लिया परन्तु उस पापी का थोड़ा सा भी धन कर्मी धर्मकाम में नहीं लगा था वैश्यों गामी तथा सब प्रकार से आचार भिस्ट था एक दिन घूमता घामता वैद देव लोग से प्रतिस्ठानपूर में जा पहुँचा वहाँ उसने एक शिवाले में देखा, जहां बहुत से साधू महत्मा एकत्र हुए थे देव राज उस शिवाले में ठहर गया, किन्तु वहाँ उस ब्राम्हां को जोर आ गया इसे जोर से उसको बड़ी पीढ़ा होने लगी, बहाँ एक ब्राम्हां देवता शिव पूरान की कथा सुना रहे थे जोर में पड़ा हुआ देव राज, ब्राम्हां के मुखार विंद से निकली हुई, उस शिव कथा को निरंतर सुनता रहा एक मास के बाद जब जोर से अत्यंत पिढ़ित होकर चल बसा, यमराज की दूत आये और पाशो में बानकर बलपूरवक यमपूरी ले गए इतने महीं शिव लोक में भगवान शिव का पारशद गण आ गए, उनके गौर अंग कपूर के समान उज्वल थे, हाथ त्रशूल से शुशोवित हो रहे थे उनके संपूर्ण अंग वस्म से उद्दा सित थे, और उद्राक्ष की मालाएं उनके शरीर के शुभा बढ़ा रही थे बेसर्फ के सब उक्रोध पूर्बक यमपूरी में गए और यमराज की दूतों को मार पीट कर बारम बार धमका कर उन्हें देवराज को उनके चंगुल से छुडा लिया और अत्यंत अद्दूर विमान पर बिठा कर जब विश्व दूत कैलाज जाने के लिए उद्दत हुए उसी समय यमपूरी में बड़ा भारी कोला हल मच गया उस कोला हल को सुनकर धर्मराज अपने भवन से बाहर आए साक्षाथ दूसरे रुद्रों के सामान प्रतित होने वाले चारों दूतों को देखकर धर्मग्य धर्मराज ने उनका बिधी पूरुबक पूजन किया और ग्यान रिस्ट्री से देखकर सारा ब्रतान जान लिया उन्होंने भए के कारण भगवान शिव के उन महात्माओं दूतों से कोई बात नहीं पूछी उल्टी उन सब की पूजा एवं प्राथना की तद पश्चाद वे शिव दूत कैलाश को चले गए बहा पहुशकर उन्होंने उस ब्रामहन को दया सागर सामे शिव के हातों में दे दिया शौनक जी ने पूछा महाभाग सूज्जी आप सरवग्य हैं महामते आपकी कृप्र प्रसाच से वारंबार कृथार्थ हुआ हूँ इस इथियास को सुनकर मेरा मन अत्यन्त आनन्द से निमगर हो रहा है अतह अब भगवान शिव में प्रेम बढ़ाने वाली शिव संब्धनी की दूसरी कथा भी कहिए शिरिसूजी बोले शिवनक सुनो मैं तुम्हारे सामने गोपिनी एक अथा बस्तू का भी वर्णन करूंगा क्योंकि तुम शिव भगतों में अग्रगन तथा बेदी बेताओं में श्रेस्ट हो समुद्र के निकट वर्सी प्रादेश में एक बासकल नामक ग्राम है जहां बैदिक धर्म से बेमुक महापापी दुज निवास करते हैं वे सब के सब बड़े दुस्ट हैं उसनका मन दूर्शित विशय भूगों में लगा रहता है वे ना तो देवताओं पर विश्वास करते हैं ना भागे पर वे सभी कुटिल बृती वाले हैं किसानी करतिक और भिली भाती के घा तक अश्रसस्र रखते हैं वे व्यविचारी एवंखल हैं ज्यान वैराग्य तथा सब धर्म का सेवन ही मनुष्य के लिए परम पुर्शार्थ है इस बात को वे बिलकुल नहीं जानते हैं वे सभी पशुबुद्धी वाले हैं अन्यवर्णों के लोग भी उनीकी भाती कुशित बिचार रखने वाले सौधर में बिमुक एवंखल हैं वे सदा कुकर्म में लगे रहते हैं और नित्य विशय भोगी में ही डूबे रहते हैं वहां के सब इस्त्रिया वी कुटिल सोभाव की सुएक्षर चारनी पाप सक्त कुशित बिचार वाली एवं ब्यभी चारनी हैं वे सद ब्यवार एवं सदा चार से सर्वथा शुन्ने हैं इस प्रकर वहां का दुस्टों का ही निवास हैं उस बाशकल नामक ग्राम में, किसी समय एक बिदूंग नामधारी ब्रामहन रहता था, भै बड़ा अधम था, दुरात्मा और महापापी था, यदे भी उसकी इस्तरी बड़ी सुंदरी थी, तो अभी भै कुमार्ग पर चलता रहता था, उसकी पत्नी का नाम चंचुला था, वैसदा उत्तम धर्म का पालन करने में लगी रहती थी, तो भी उसे छोड़कर भै दूस्ट ब्रामहन वैश्यगामी हो गया था, इस तरह कुकर्म में लगे हुए उस बिंदुक का बहुत वश्वैतित हो गये, उसकी इस्तरी चंचुला अपने काम से पिलित होने पर, आगे चलकर वह इस्तरी भी दूराचार नी हो गई, इस तरह दूराचार में डूबे हुए, उन मूर्चित वाले पती पत्नी का बहुत सा समय व्यर्थ बीद गया, तदर अंतर, शुद्र जातिय वैश्य का पती बना हुआ, वह दूर्शित बुद्धी वाला, दूस्र ब् बिंदुक समय अनुसार मिर्थु को प्राप्त कर नरक में जा पड़ा, बहुत दिनों तक नरक में दुख भोक कर, बहे मूर्थ बुद्धी पापी विंध्य परवत्पा भयंकर प्रिशाच हुआ, उधर उस दूराचारी पती बिंदुक के मर जाने पर, बहे मूर्थ बंधु के साथ गौकर्न छेतर में गई, तीर्थि यात्रियों के संग में उसने भी उस समय जाकर किसी तीर्थ के जल में इस्तनान किया, फिर भैसाधारं तह, बंधु जनों के साथ यत्र तत्र गुमने लगी, गुमते घामती किसी देव मंदिल में गई, वहां उसने एक देवगे ब्राम्हान के मुख से भगवान श्रीप के परम पवित्र एवम मंगल कारणी उत्तम पौरानिक कथा सुनी। कथा बाचक ब्राम्हान कह रहे थे कि जो इस्त्रिया परपुरुस्त के साथ बैविचार करती हैं दे मलने के बाद यम लोक में जाती हैं। तब यम लोक की दूद उनकी योनियों में तपे हुए लोह का परिद डालते हैं। पवरानिक ब्राम्हान के मुख से यह वैराग्य बढ़ाने बादी कथा सुनकर चंचुला भई से ब्याकुल हो गई और कापने लगी। जब कथा समाप्त हुई और सुनने वाले सब लोग वहाँ से चले गए तब भईभीत नारी एकांत मेश्य पूरान की कथा बाचने वाले उन ब्राम्हान देवता से बोली। चंचुला ने कहा ब्राम्हान मैं अपने धर्म को नहीं जानती थी इसलिए मेरे द्वारा बड़ा दूराचार हुआ है। मैं सर्वथा निंदा के योग हूँ, कुशत विश्यों मैं फसी हुई, अपने धर्म से भीमोख हो गई हूँ। हाई, ना जाने किस-किस घोर कस्ट दायक दुरगती में मुझे पढ़ना पड़ेगा। और वहाँ कौन बुधिमान पुरुष, कुमार्ग में धन लगाने वाली मुझ पापनी का साथ देगा। मिर्त्युकाल में उन भयंकर यमदूतों को कैसे देखूंगी। जब वे बल पूर्बक मेरे गले में फने डाल कर मुझे बानेंगे। तब मैं कैसे धीरजधारण कर सकूंगी। नरक में जब मेरे शरीर के तुकड़े तुकड़े किये जाएंगी। उस समय विशिज दुख देने वादी। उस महायातना को कैसे ज़िलूंगी। हाई मैं मारी गई। मैं मर गई। मैं जल गई। मेरे हिरते बिदेन हो गया। और मैं सब प्रकार से नस्ठ हो गई। क्यूंकि मैं हर तरह से पाप में डूबी रहती हूँ। ब्रामहन आप ही मेरे गुरू, आप ही माता, आप ही पिता हैं। आपके शरण में आई मुझ दीन अवला का। आप ही उधार कीजिये। उधार कीजिये प्रभू। सूद जी कहते हैं। शौनक इस प्रकार खेद और वैरार्ग से युक्त चंचुला। ब्रामहन देवता के दोनों चरणों में गिर पड़ी, तब उन बुद्धिमान ब्रामहन ने कृपा पूर्वक उसे उठाया और इस प्रकार कहा। ब्रामहन बोले नारी, सौभागी की बात तो यह है कि भगवान शंकर की कृपा से शुपुरान के वैरागी युक्त कथा को सुनकर तुम सामय पर चेद गई हो। ब्रामहन पत्नी, तुम डरो मत भगवान शिव के शरण में जाओ। शिव की क्रपा से सारा पाप ततका नस्ठ हो जाता है। मैं तुम से भगवान शिव की कार्थिक कथा से युक्त उस परमवस्तु का वर्णन करूँगा जिससे तुम्हें सदा सुक देने वाली उत्तम गति प्राप्त होगी। शिव की उत्तम कथा सुनने से ही तुम्हारी बुद्धी इस तरह पश्चाताप से युक्त एवंशुद्ध हो गई है। साथ ही तुम्हारे मन में विश्यों के प्रति वैराग्य हो गया है। पश्चाताप ही पाप करने वाले पापियों के लिए सबसे बड़ा प्राष्चित है। सद पूर्षों ने सब के लिए पश्चाताप को ही समस्थ पापों का सोदक बताया है। पश्चाताप से ये पाप की शुद्धी होती है। जो पश्चाताप करता है, वही बास्तों में पापों का प्राश्चित करता है, क्यूंकि सत्पूर्श ने समस्थ पापों की शुद्धी के लिए जैसे प्राश्चित का उपदेश किया है, वह सब पश्चाताप से संपन हो जाता है। जो पूरुष बिधि पूर्बग प्राश्चित करके निर्भय हो जाता है। वह अपने कुकर्मे के लिए पश्चाताप नहीं करता है। उसे प्रायह उत्तम गति नहीं प्राप्त होती है। परंतु जिसे अपने कुक्रत पर हार्दिक पश्चताप होता है, वह अवश्य उत्तम गति का भागी होता है, इसमें संशय नहीं है, इस शियो पुराण की कथा सुनने से, जैसे चित शुद्धी होती है, वैसे दूसरे उपायों से नहीं होती है, जैसे दरपंट साप करने प हैं, मनुष्य के शुद्ध चित में जगदंबा पारवती जहित भागवान शिव विराज मान रहते हैं, इस से वह विश्वधात्मा पुरुष्ट सिरिसामे सदाशिव को प्राप्त कर लेता है, इस उत्तम कथा का श्रवन समस्त मनुष्य के लिए कल्यान का बीज है, अतह यथो चित मार्ग में इसकी आराधना अर्थात सीवा करनी चाहिए, यह भव वंधन रूपी रोक का नाश करने वाली है, भगवान शिव की कथा को सुनकर फिर अपने हृदे में उसका मनन करते हुए निंध्या असन करना चाहिए, इस से पूर्णत है, चित शुद्धी हो चाहिए, चित शुद्धी होने से महेश्वर की भगति अपने दोनों पुत्रों के साथ निश्यत है प्रकट होती है, तत पश्चार महेश्वर के अनुग्रह से दिव्य मुक्ती प्राप्थ होती है, इसमें शंशय नहीं है, जो मुक्ती से वंचित है, उसे पशु समझना क्यूकि उसका चित माया के बंधन से आसक्त है, वह निश्यत है संसार बंधन से मुक्त नहीं हो पाता, ब्रामण पत्नी, इसलिए तुम इन विश्यों से मन हटा लो, और भगति भाव से भगवान शंकर की इस परम पावन कथा को सुनो, परमात्मा, शंकर की इस कथा को सुन परमल चित से भगवान शिव के चरनाल बिंदों का चिंतन करता है, उसकी एक ही जन्मे में मुक्ती हो जाती है, यह मैं तुम से सत्त सत्त कहता हूँ, सूद जी बोले, शोनक इतना कहकर वेश्यों स्ट शिव भगत ब्रामान चूप हो गय, उनका हृदय करना से आद्र हो गय वेशुद चित महात्मा भगवान शिव के ध्यान में मगन हो गय, तदंतर बिंदुक की पतनी चंचुला मनहीमन प्रसन हो उठी, ब्रामान का उक्त उपदे सुनकर उसके नेत्रों में आनिंद के आशु छलक आये थे, बहे ब्रामान पतनी चंचुला हर्ष भरे हिर्दय से उन श्रेस्र ब्रामहन के दोनों चरणों में किरपड़ी, और हाथ जोड़कर बोली, मैं कृधार्थ हो गई, तद पश्यात उठकर वैराग युक्त उत्तम बुद्धी वाली वह इस्तरी, जो अपने पापों के कारण आतंकित थी, उन महान शिव भक्त ब्रामहन से हाथ ज परमार्त दर्शी हैं, आप सधा परोपकार में लगे रहते हैं, इसलिए श्रेस्ट साधू, पूर्षों में प्रशंसा की योग हैं, साधू, मैं नरक के समुदर में गिर रही हूँ, आप मेरा उध्धार कीजिए, पौराणिक अर्थ तत्व से संपन, जिस सुन्दश्य प पूराण की कथा को सुनकर, मेरे मन में संपुर्ण विश्यों से वैरागय उत्वपन हो गया है, उसी इस श्योपूराण को सुनने के लिए, इस समय मेरे मन में बड़ी श्रधा हो रही है, सुजी कहते हैं, ऐसा कहकर हाथ जोड़कर, उनका अनुग्रह पाकर चंचुला, उ जन में लिए हुए, उन ब्रामठ देवता के सेवा में तक पर होने के लिए वहां रहने लगी, तद अंतर शुव भक्तों में श्रेष्ट और शुद्ध बुद्धी बाले, ब्रामठ देव ने उसी इस्थान पर उस इस्त्री को शुव पूराण की उत्तम कथा सुनाई, इ उस्था मुक्ति देने वाली है, उस परम उत्तम कथा को सुनकर बहे ब्रामठ पत्नी अत्यंत कर्थार्थ हो गई, उसका चित शुद्ध हो गया, फिर भगवान शिव के अनुग्रह से उसके रदय में शिव के सद्गुन रूप का चिंतन होने लगा, इस प्रकार उसने अत्म मुध्धी पाकर, शिव के सचिदान अन्नमय स्वरूप का बारंबार चिंतन आरंभ गिया, तत्पश्चा समय के पूरे होने पर भक्ति ज्यान और वैरा के सियुक्त, चंचुला ने अपने शरीर को विना किसी कस्ट के त्याग दिया, इतने में ही त्रिपुर्शत्र और भगवान शिव का भेजा हुआ एक दिवे बिमान दृत गती से वहां पहुचा, जो उनके अपने गणों से संयुक्त और भली भाती के शोबा साधनों से संपन था, चंचुला उस बिमान पर आडूर हुई, और भगवान शिव के स्रिस्ट पार्शदों ने उसे तत्का शिव पूरी में पहुचा दिया, उसके सारे मल धुल गए थे, वह दिवे रूप धारनी दिव्यांगना हो गई थी, उसके दिवे अपवय, उसके शोभा बढ़ाते थे, मस्तक पर अर्धे चंद्राकार का मुकुट धारन किये वह, गौरांगी देवी, शोभा भाली दिव महादेव जी को देखा, सभी मुख्य मुख्य देवता उनकी सेवा में खड़े थे, गणेश, ब्रंगी, नंदिश्वर, अतथा, बीरवद्रेश्वर आदी उनकी सेवा में उत्तम भक्ति भाव से उपस्थित थे, उनकी अंग क्रांती करूडों सूर्यों के सामान प्रकाशित हो रही थी, कंठ में नील चन्न शोभा पाता था, पांच मुख और प्रतेक मुख में तेन तेन नेत्र थे, मस्तक पर अर्द चंद्रा कार मुकुट शोभा देता था, उन्होंने अपने बांग भाग में गौरी देवी को बिठा रखा था, जो बिद्दत श्वेद भस्म से भ्राशित था, शरीर पर श्वेद वस्त्र शोभा पा रहे थे, इस प्रकार परम उच्वल भगवान शंकर का दर्शन करके, बहे ब्रह्म पतनी चंचुला भूत प्रसन होई, अत्यांति प्रिती युक्त होकर उसने बड़ी उतावली के साथ भगवान को बारंबार प्रणाम किया, फिर हाजोड का बड़े प्रेम आधर और आनंद संतोर से युक्त होकर बीनित भाव से खड़ी हो गई, उसके नेत्रों में आनंद अश्रों की आविरल धारा बहने लगी, तथ संपुन शरीर में रोमांच हो गया, उसी जमें भगवती पारवती और भगवान शंकर ने उसे बड़ी करुणा के साथ अपने पास बुलाया, और सौम्य ड्रस्ट्री उसके उपर डाली, पारवती जी ने दिवे रूप धारनी बिंदुग प्रिया चंचुला को प्रेम पूर्वक अपनी सकी बना लिया, बै उस परमान अंदन जोती सौरू वेल्कम बैक शोताओं, रेडि उडान पर आपका फिरस स्वागत है, आप शो सुन रहे हैं कथा लोग, जी हाँ शोताओं, अब हम शो के अंतिम सेक्षन में आ चुके हैं, इस सेक्षन में हम आपको कावेधारा की अंतरगत, हरिवन श्राय बच्चन की कविताएं सुनाई ह आइए हम सुनते हैं हरिवन श्राय बच्चन की ये कविताएं, अगनिपात, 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 विक्ष हों भले खड़े, हों घने, हों बड़े, एक पत्र चाह भी, मांग मात, मांग मात, अगनिपात, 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 अगनिपात तू न थकेगा कभी, तू न थमेगा कभी, तू न मुडेगा कभी, कर्षपत, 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 अगनीपत, अगनीपत, अगनीपत. यह महान द्रिश्य है, चल रहा मनुष्य है, अश्रु स्वेद रक्त से लत पात, लत पात, लत पात, अगनी पात, अगनी पात, अगनी पात अगनी देश से आता हूँ मैं, जुलस गया तन, जुलस गया मन, जुलस गया कविको मल जीवन, किन्तु अगनी वीरां पर अपने दगद कंट से गाता हूँ मैं, अगनी देश से आता हूँ मैं कंचन ही था जो बच पाया, उसे लुटाता मग में आया दीनों का मैं वेश किये हूँ, दीन नहीं हूँ, दाता हूँ मैं, अगनी देश से आता हूँ मैं तुमने अपने कर फैलाए, लेकिन देर बड़ी कर आए कंचन तो लुट चुका पथिक, अब लुटो राख लुटाता हूँ मैं, अगनी देश से आता हूँ मैं तुम तूफान समझ पाओगे, गीले बादल, पीले रजकन, सूखे पत्ते, रूखे त्रणगन लेकर चलता करता हर हर, इसका गान समझ पाओगे, तुम तूफान समझ पाओगे गंद भरा यह मंद पवन था, लहराता इससे मदुवन था, सैसा इसका तूट गया जो स्वपन महान समझ पाओगे, तुम तूफान समझ पाओगे, तोड मरोड विटप लतिकाएं, नोच खसोट कुसुम कलिकाएं, जाता है अग्यात दिशा को, हटो विहंगम उर जाओगे, तुम तूफान समझ पाओगे मैं हूँ उनके साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, कभी नहीं जो तज सकते हैं, अपना न्यायोचित अधिकार, कभी नहीं जो सह सकते हैं, शीश नवाकर अत्याचार, एक अकेले हों, या उनके साथ खड़ी हो भारी भीड, मैं हूँ उनके साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, निर्भय होकर घोशित करते, जो अपने उद्गार विचार, जिनकी जिवभा पर होता है, उनके अंतर का अंगार, नहीं जिनें चुब कर सकती है, आत्ताईयों की शमशीर, मैं हूँ उनके साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, नहीं जुका करते जो दुनिया से करने को समझाओता, उँचे से उँचे सपनों को देते रहते जो नियोता, दूर देखती जिनकी पैनी आख भविश्यत का तमचीर, मैं हूँन के साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, जो अपने कंधों से परवत से बढ़ टककर लेते हैं, पत की बाधाओं को जिनके पाव चनोती देते हैं, जिनको बांध नहीं सकती है, लोहे की बेडी जंजीर, मैं हूँन के साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, जो चलते हैं अपने छप्पर के उपर लूका धर कर, हार जीत का सौदा करते जो प्राणों की बाजी पर, कूद उददी में नहीं पलट कर जो फिर ताका करते तीर, मैं हूँन के साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, जिनको ये अवकाश नहीं है, देखें कब तारे अनुकूल, जिनको ये परवाह नहीं है, कब तक भद्रा कब दिक्शूल, जिनके हाथों की चाबुक से चलती है उनकी तकदीर, मैं हूँन के साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, तुम हो कौन, कहो जो मुझे से सही घलत पत्लो तो जान, सोच सोच कर, पूच पूच कर बोलो, कब चलता तूफान, सत्पत्थ वो है, जिस पर अपनी चाती ताने जाते वीर, मैं हूँन के साथ, खड़ी जो सीधी रखते अपनी रीड, हमें अपना फीडबैक भेज सकते हैं, आप स्काइब के जरीए फीडबैक दे सकते हैं, हमारी स्काइब आईडी है, रेडियो उडान, रेडियो उडान, अगर आपने एड नहीं की है, तो इसे एड कर लेजिएगा, इसके अलावा, आप हमारी वेबसाइट पर भी फीडबैक दे सकते हैं, वेबसाइट का पता है www.radiodan.com, साथ ही आप हमें इमेल भी कर सकते हैं, इमेल का पता है www.radiodan.com, तो शोताओं मिलती हूँ मैं आपसे, अगले हफ़ते धेर सारी कहानियों के साथ, तब तक के लिए मुझे इजासत दीजिए, नमस्कार मान मेरा एहसान, अरे नादान के मैंने तुझ से किया है प्यार, मैंने तुझ से किया है प्यार मेरी नजर की धूप न भरती रूप तो होता हुसन तेरा बेकार मैंने तुझ से किया है प्यार मान मेरा एहसान अरे नादान के मैंने तुझ से किया है प्यार पुल्फत न सही नफरत ही सही इसको भी मुहबत कहते हैं तू लाँख चुपाए भेद मगर हम दिल में समाए रहते हैं तेरे भी दिल में आग उठी है जाग जबां से चाहि न कर इकरार मैंने तुझ से किया है प्यार मेरी नजर की धूप न भरती रूप तो होता हुसन तेरा बेकार मैंने तुझ से किया है प्यार अपना न बना लो तुझ को अगर अपना न बना लो तुझ को अगर इक रोज तो मेरा नाम नहीं पथर का जिगर पानी कर दूँ ये तो कोई मुश्किल काम नहीं छोड़ते अब ये खेल तु कर ले मेल मेरे संग मान ले अपनी हार मैंने तुझ से किया है प्यार मान मेरा इहसान अरे नादान के मैंने तुझ से किया है प्यार मैंने तुझ से किया है प्यार